Okay, let's start without wasting time. चलो देखते हैं फ्राइडे को मार्केट में क्या मूवमेंट आ सकता है। आज तो कुछ खास आया नहीं और एनालिसिस करते हैं। Nifty बैंक का भी देखेंगे, Nifty का भी देखेंगे। जो लोग सेंसेक्स या बैंकेक्स वगैरह में ट्रेड करते हैं, लेवल्स मोर और लेस वही रहते हैं, बस उसको हिसाब से आप ना बैंकेक्स और उसमें शिफ्ट कर सकते हो, है ना। जैसे कि फॉर एग्जांपल 22,700 आपका बेचने का लेवल होता है ना, तो वो आप उस पर आएगा तो सेंसेक्स बेच सकते हो। वो डिपेंड करता है आप पे। मैं क्यों नहीं कहता हूँ, because अभी लिक्विडिटी नहीं है उस हिसाब से जितनी होनी चाहिए, इसीलिए अवॉइड करता हूँ मैं अभी सेंसेक्स बैंकेक्स वगैरह को, ठीक है। एनीवेज आगे बढ़ते हैं, बैंक Nifty से अपना स्टार्ट करते हैं। ऊपर पे है, ऊपर पे इसने हॉल्ट दिया। हॉल्ट देने के बाद आज एक अगेन इसने डोजी बनाया। अगर आपको फर्स्ट जो स्टार्टिंग में सेल का ट्रेड मिस हुआ था वो अगर मिस हो गया तो फिर पूरा दिन कोई ट्रेड ही नहीं था, पूरा दिन साइडवेज रहा मार्केट, राइट। नीचे अभी भी वही रेंज है और ऊपर अभी भी वही लेवल है, लेकिन थोड़ा सा इंटरेस्टिंग चीज़ बन रही है, ठीक है। बायर्स are holding, मतलब बायर्स कोशिश कर रहे हैं मार्केट को होल्ड करने की। अभी क्या दिख रहा है आपको कि ये दिख रहा है सपोर्ट, ठीक है, जहाँ पे मार्केट ने आज लौटा है। सीधी सी बात है, बहुत सिंपल एनालिसिस है आज की, बिल्कुल टफ नहीं होती। जिस दिन भी साइडवेज होती है उस दिन बड़ी सिंपल एनालिसिस होती है। ये आपका आ गया जो आपका ब्रेक डाउन पॉइंट है, ठीक है। अगर मार्केट सीधा इसके नीचे खुलता है तो ऑब्वियसली बात है ओपनिंग रेंज ब्रेकआउट की स्ट्रेटेजी को यूज़ कर देना है, ठीक है। आपने ओपनिंग रेंज लगाओगे, अगर फॉल्स भी होगा तो भी बाय का ट्रेड मिल जाएगा, निगेटिव होगा तो भी सेल का ट्रेड मिल जाएगा, ठीक। सपोर्ट एरिया कहाँ पे आ रहा है, जहाँ पे आपको लेवल को नोट करके रखना है 40 से 8700 के आसपास का। तो अगर बायर्स हैं तो यहाँ के आसपास बाय करेंगे, सेलर्स हैं जैसे कल हम लोगों ने क्या देखा था, आज सेल का ही अपॉर्चुनिटी है, दिख रहा है ये यहाँ के आसपास आएगा तो सेल के बारे में सोचेंगे, राइट। वो आया था थोड़ा सा ऊपर जाने के, सेल भी किया हम लोगों ने, Nifty को सेल कर दिया था बैंक Nifty की जगह पे, बट ठीक है कोई बात नहीं। तो अभी देखोगे आप तो ये ऊपर का लेवल बना हुआ है, नीचे का ये बना हुआ है। गैप डाउन का केस हम लोगों ने डिस्कस कर लिया। What if gap up, अगर मार्केट इसके ऊपर गैप खुलता है तो भी ओपनिंग रेंज का ही यूज करेंगे, because ये आपके सारे बायर्स हैं, सेलर्स कुछ आइडिया नहीं है, राइट। अभी भी मुझे नहीं लगता कि मार्केट में एक ब्रेकआउट आएगा। ऊपर में रेजिस्टेंस बैठी हुई है 49,600 की और नीचे पे आपका अभी के लिए 48,900 का सपोर्ट बैठा हुआ है। तो मार्केट भी कल के दिन भी इसी के बीच में रहना चाहिए। और दूसरा, बोथ साइड अपॉर्चुनिटीज मिलेंगी। बोथ साइड का मतलब अगर आप बाइंग के ट्रेड को प्रेफर करते हो तो बाई साइड में भी मिलेगा ट्रेड, सेल के साइड को ट्रेड प्रेफर करते हो तो सेल के साइड का भी ट्रेड मिलने का चांसेस है। ये तो हो गया बैंक Nifty का लेवल, ठीक है। और Nifty का क्या बात करते हैं अपन लोग, Nifty में आते हैं। Nifty सिंपल है, कुछ ज़्यादा कोई खास टफ है नहीं मार्केट में एज सच, ठीक है। हाँ, आज के दिन इंट्राडे के अंदर स्पाइक्स बहुत आ रहे थे, आपने देखा होगा मॉर्निंग के अंदर बार बार ये लग रहा है आपको छोटे स्पाइक्स हैं, लेकिन वो ऑप्शन के पीएम बहुत तेजी ऊपर नीचे कर रहे थे, ठीक है। आपको यहीं पे मैंने सेल का ट्रेड दिया था कि 711 के आसपास आ जाएगा तो आप उसको सेल कर सकते हो, बैंक Nifty को कर सकते हो, Nifty भी कर सकते हो, ठीक है। बट इंडेक्स जैसा कि था मैंने आपसे कहा था कि चल ही नहीं रहा था, कोई खास मोमेंटम उसमें था ही नहीं। 711 तक का ही मेरा था कि 710 11 तक ही पहुंचेगा, टेलीग्राम पे लगा देगा, अब एडिटर लगा देगा आपका जहाँ पे आपको सेल करना था, बट ठीक है कोई बात नहीं।
कोई खास नीचे की साइड भी नहीं चला, ठीक। तो जैसे उसमें आपका लेवल कौन सा रहा था बैंक निफ्टी में, पहले इसका देखोगे तो 635 आ रहा है और बैंक निफ्टी में वही लेवल क्या आ रहा है, bank nifty ये आ रहा है आपका 49,000, ये आ गया 174, 149, 174, इसको लेवल को पकड़ के रखना है, ठीक है। अगर गैप डाउन खुलता है इसके नीचे ओपनिंग रेंज ब्रेकआउट की स्ट्रेटेजी को यूज़ करेंगे, नंबर 1 ये अगर, और उसमें क्या आ रहा है 22,625 का, 22,625। ये हम लोगों ने केस देख लिया, साइडवेज हो गैप अप गैप डाउन हो तो भी आपको यही दो लेवल को मार्क करके रखना है, ठीक है। चलो वापस आते हैं अपना लोग निफ्टी पे। ऊपर में कौन सा आपका 711 वही लेवल आ रहा है, इसके ऊपर ब्रेकआउट का प्लान करेंगे, इसके नीचे अपना ब्रेकडाउन को प्लान करेंगे। बीच इन बिटवीन ट्रेड करने का कोई फ़ायदा नहीं है, राइट। मज़ा पता है कब आता है? मज़ा तब आता है जब मार्केट इसके ऊपर निकल जाए, ब्रेकआउट दे दे और ब्रेकआउट फेल होकर फिर नीचे गिरे, या फिर मार्केट नीचे गिर जाए और ब्रेकडाउन दे दे और ब्रेकडाउन फेल होकर फिर ऊपर जाए। इसमें पता है क्या होता है, क्योंकि सारा हिंदुस्तान को ब्रेकआउट, मुझे आप कोई भी एक प्राइस सेक्शन का ट्रेडर उठा दो जो ये एक मना कर दे कहने कि इसके ऊपर ब्रेकआउट है और इसके नीचे ब्रेकडाउन, राइट। तो सारा हिंदुस्तान इस पर बाय करने लगेगा और सारा हिंदुस्तान इस पर सेल करने लगेगा, और वो उल्टा हो जाए और जब ऊपर जाना शुरू हो जाए या ऊपर से इस तरीके से नीचे आना जाए शुरू हो जाए तो बड़ा चांदी ट्रेड मिलता है वो, ठीक है। दोनों मार्क करके रखी लेवल 780 ऑब्वियसली भी आपका रेजिस्टेंस का काम करेगा ही करेगा बड़ा, और अच्छा सपोर्ट होगा 22,550 से 22,500 का जोन है जो, वो अच्छा सपोर्ट का काम करेगा, ठीक है। दोनों चीज़ हम लोगों ने मार्क कर ली। ऑप्शन चेन पे चल के देखते हैं डेटा क्या बन रहा है। उससे पहले आपको वीडियो को लाइक कर देना है, अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना है, ठीक है। आते हैं और देखते हैं निफ्टी में क्या चीज़ बन रहा है। 22,700 पे आपका 126 और ठीक है 153, 23 लाख आपकी बैठी हैं कॉल्स और 28 लाख 22 लाख ही पुट है, यानी कि क्लियर कट 22,700 का इस ट्रेडर को शॉर्ट करके गए हैं, जो कि दिख रहा है कि मार्केट में कोई बड़ा साइड मोमेंटम कल के लिए नहीं कर सकते। हाँ, अब एक बात बताओ मुझे, चलो अब हमने बड़ा मोमेंटम को प्लान नहीं किया, लेकिन अगर आपका घंगोर नेगेटिव है, घंगोर पॉजिटिव की कैटेगरी में आ रहा है डेटा, तो क्या मैं ऐसा करूँगा कि उसके अगेंस्ट में ट्रेड लूँ? The answer is no, right. जैसे आज यहाँ पे भी अगर आप देखोगे तो आपका समवेयर अराउंड निफ्टी बैंक का शुरू से नेगेटिव चल रहा था, राइट। तो क्या मैं निफ्टी बैंक में आज बाइंग के साइड का प्रयास करूँगा? The answer is no, है ना। तो वो चीज़ है। एनीवेज आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ने के बाद अपने लोग ऑप्शन चेन में बैंक निफ्टी को और देख लेते हैं क्या चल रहा है सिनेरियो। बैंक निफ्टी में 49,000 पे वही हम लोगों ने जो देखा था, वहाँ पे ही सबसे ज़्यादा पुट्स आज के दिन ऐड हुई हैं, ठीक है। और 49,500 पे सबसे ज़्यादा कॉल्स ऐड हुई हैं। टोटल क्वांटम ऑफ कॉल्स क्या दिख रहा है, 2 लाख 9 लाख 6 लाख कम है पुट साइड में, और कॉल साइड में थोड़ा सा हैवी है, लेकिन 9 लाख अभी 49,000 आपका सोल्जर खड़ा हुआ है।
और यहाँ पे 11 लाख, ठीक है। तो 49,500 आपका सोल्जर, तो 949,000 ऊपर और 500 नीचे। यही रेंज को प्ले करने का कोशिश करेंगे। हमेशा याद रखना, रेंज अगर इस तरीके की टूटती है ना, वो रीटेस्टिंग का वेट करना। ऊपर रेंज टूटती है डायरेक्टली बाय नहीं घुसे करेंगे, because सारे हिंदुस्तान को क्या दिख रहा होगा, बाय साइड। तो हम लोग क्या करेंगे, रीटेस्ट का वेट करेंगे एंड then retest के बाद निकलना शुरू होगा तब करेंगे। सेम चीज़ क्या ब्रेकडाउन देगा, रीटेस्टिंग का वेट एंड then cross करके नीचे गिरना शुरू होगा तब सेल का, राइट। तो इस तरीके से ट्रेडिंग करेंगे तो फिर बचने के चांसेस ज़्यादा है, नहीं तो फॉल्स ब्रेकआउट और ब्रेकडाउन होने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं। तो अभी के लिए इतना ही है। I hope आपको समझ में आया होगा। See you in next session, till then bye bye.